नमस्कार, मैं Rishu Singh target with Alok में today's current affairs की श्रृंखला प्रस्तुत कर रही हूँ। इस नई पहल में हम रोज के खबरों से कुछ प्रश्न बनाएंगे और खबर पर विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारी ये पहल सिविल सर्विसेज परीक्षाओं के लिए तो उपयोगी है ही, साथ में एसएससी, बैंक, पीओ, रेलवे और पुलिस इत्यादि परीक्षाओं के लिए भी समान रूप से उपयोगी है। चलिए आज के सवाल को देखते हैं। आज का हमारा पहला सवाल है, परम विशिष्ट सेवा पदक निम्न में से किसे प्रदान किया गया है? नीचे कुछ विकल्प दिए हैं, आपको उनमें से बताना है कि परम विशिष्ट सेवा पदक किसे प्रदान किया गया है। तब तक हम इसके विस्तार को देखते हैं। सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति होते हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हैं वर्तमान में, और 14 मार्च को सशस्त्र बलों के कर्मियों को कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र के साथ कई अन्य सेवा पदक प्रदान किए। सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत को परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है। इस प्रकार आपका जो विकल्प है वो ए सही है, जनरल बिपिन रावत। आइए अगला सवाल देखते हैं। आपका अगला सवाल है, ब्रेग्जिट की समय सीमा के पक्ष में ब्रिटिश संसद में मतदान किया गया है। नीचे कुछ डेट दी गई है, कुछ तारीख के नाम दिए गए हैं, आपको उनमें से बताना है कि इसकी समय सीमा कब समाप्त हो रही है। चलिए इसके विस्तार को देखते हैं। ब्रिटेन में सांसदों ने यूरोपीय संघ से अलग होने के समय सीमा बढ़ाने के पक्ष में मतदान किया है। यह समय सीमा 29 मार्च को समाप्त हो रही है और ब्रिटेन की संसद या ब्रिटेन की संसद जो है उसका नाम है हाउस ऑफ कॉमन्स में प्रस्ताव पेश किया गया है और इस प्रस्ताव के पक्ष में 412 और विपक्ष में 202 वोट पड़े हैं। हालांकि ब्रेग्जिट की समय सीमा बढ़ाने के लिए यूरोपीय संघ के सभी 27 देशों की सहमति जरूरी होना आवश्यक है। तो इस प्रकार जो आपका ऑप्शन है वो बी सही है, 29 मार्च। चलिए अगला सवाल देखते हैं। आपका अगला सवाल है, आतंकी संगठन के सरगना मसूद अजहर की सभी संपत्तियों को फ्रीज करने की घोषणा निम्न में से किस देश के द्वारा की गई है? नीचे कुछ देशों के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि इस देशों में से किस देश के द्वारा इसकी घोषणा की गई है। आइए इसको विस्तार से देखते हैं। फ्रांस ने आतंकवाद के खिलाफ भारत की लड़ाई के समर्थन में 15 मार्च को आतंकवादी संगठन जैश ए मोहम्मद के सरगना मसूद अजहर की सभी संपत्तियों को जब्त करने की घोषणा की है। फ्रांस ने यह फैसला अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित करने के संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में प्रस्ताव पर चीन की वीटो लगाने के बाद किया गया है। इस प्रकार जो आपका आंसर है वो डी सही है, यानी फ्रांस। आपका अगला सवाल है, न्यूजीलैंड के क्राइस्ट चर्च स्थित किस मस्जिद में आतंकी हमला हुआ है? नीचे कुछ मस्जिदों के नाम दिए हैं, उनमें से आपको बताना है कि किस मस्जिद पर आतंकी हमला हुआ है न्यूजीलैंड में। तो आइए पहले इसको विस्तार से देखते हैं। न्यूजीलैंड में 15 मार्च को मध्य क्राइस्ट चर्च स्थित अल नूर मस्जिद में आतंकवादियों ने हमला कर दिया। इस हमले में 44 लोगों की मौत हो गई है। यह हादसा उस समय हुआ जब लोग मस्जिद में जुमे की नमाज कर रहे थे। इस प्रकार जो आपका आंसर है वो बी सही है, अल नूर मस्जिद। आपका अगला सवाल है, केंद्रीय बैंक आरबीआई द्वारा निम्न में से किस बैंक को निजी क्षेत्र के बैंक की श्रेणी में रखा गया है? नीचे कुछ बैंकों के नाम दिए हैं, आपको इनमें से बताना है कि किस बैंक को निजी क्षेत्र की श्रेणी में रखा गया है आरबीआई के द्वारा। तो चलिए इसको हम विस्तार से देखते हैं। आरबीआई ने आईडीबीआई बैंक को निजी क्षेत्र के बैंक की श्रेणी में रख दिया है और इसके रखने का कारण ये है कि भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी द्वारा आईडीबीआई बैंक में बहुलांश हिस्सेदारी के अधिग्रहण के बाद यह कदम उठाया है। एलआईसी ने आईडीबीआई बैंक में इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी का अधिग्रहण प्रक्रिया जनवरी 2019 में पूरा कर लिया था। इस प्रकार जो आपका आंसर है वो सी सही है, आईडीबीआई। आपका अगला सवाल है, 15 मार्च निम्नलिखित में से किस दिवस के रूप में मनाया गया है? नीचे कुछ दिवसों के नाम दिए हैं, आपको बताना है कि 15 मार्च को इनमें से किस दिवस के रूप में मनाया गया है। आइए हम इसको विस्तार से देखते हैं। प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसको मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य उपभोक्ताओं या ग्राहकों को उनके हितों के लिए बनाए गए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम और उसके अंतर्गत आने वाले कानूनों की जानकारी देना है। विश्व उपभोक्ता दिवस 2019 का विषय विश्वसनीय स्मार्ट उत्पाद है। इस प्रकार जो आपका आंसर है वो बी सही है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस। आइए अगला सवाल देखते हैं। आपका अगला सवाल है, Asian business leadership forum ABLF 2019 की थीम क्या है? नीचे कुछ थीम के नाम दिए हैं, आपको इसमें से चूज करना है। तब तक हम इसके विस्तार को देखते हैं। संयुक्त अरब अमीरात की संघीय सरकार के साथ साझेदारी में वैश्विक नेतृत्व मंच एशियन बिजनेस लीडरशिप फोरम ने भारत यूएई संबंधों को और गति देने का फैसला किया है।
यूएई सरकार द्वारा 2019 को यूएई के सहिष्णुता के रूप में घोषित किया गया है, जो दया, समावेश और रोजमर्रा की जिंदगी का एक हिस्सा बनने की प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है। और इसकी जो थीम है वो इंटर इंटरकनेक्टेड वर्ल्ड में समावेशी नेतृत्व सहिष्णुता के माध्यम से ड्राइविंग प्रगति एवं सहनशीलता के माध्यम से स्थिरता है। इस प्रकार जो इसका आंसर है वो डी सही है। आइए अगला सवाल देखते हैं। आपका अगला सवाल है, देश में स्वच्छ और स्थायी गतिशीलता की पहल को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किए जा रहे परिवर्तनकारी गतिशीलता और बैटरी भंडारण पर मिशन का नेतृत्व हाल ही में किसे सौंपा गया है? नीचे कुछ व्यक्तियों के नाम दिए हैं, इनमें से आपको ऑप्शन चूज करना है। चलिए इसके विस्तार को देखते हैं। अमिताभ कांत जो कि नीति आयोग के सीईओ हैं, मिशन के अंतर्गत जो शर्तें रखी गई हैं उनका कार्यान्वयन तथा संचालन समिति के निर्णयों और सिफारिशों का पालन करना सुनिश्चित करेंगे। इस प्रकार जो आपका आंसर है वो बी सही है, अमिताभ कांत। आइए अगला सवाल देखते हैं। आपका अगला सवाल है, राजनीतिक दलों का पंजीकरण जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन की किस धारा के प्रावधानों द्वारा शासित है? नीचे कुछ धाराओं के नाम दे, दिए गए हैं, आपको उनमें से ऑप्शन चूज करना है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। राजनीतिक दलों का पंजीकरण जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए के प्रावधानों द्वारा शासित है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 324 तथा जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए के तहत प्रदत्त अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा निर्धारित किए गए दिशा निर्देशों द्वारा उक्त धारा के अंतर्गत आयोग के साथ पंजीकरण चाहने वाले राजनीतिक दलों को अपने गठन की तिथि से लेकर 30 दिन की अवधि के भीतर आयोग के पास आवेदन जमा कराना होता है। इस प्रकार जो आपका ऑप्शन है वो ए सही है, उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए। आपका अगला सवाल है, निम्न में से किस व्यक्ति को राष्ट्रमंडल उद्यमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? नीचे कुछ व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं, उसमें से आपको ऑप्शन चुन कर चूज करना है। तो चलिए देखते हैं इसके विस्तार को। तमिलनाडु के एक सामाजिक उद्यमी जिनकी एक संस्था है, उस संस्था का नाम है नो फूड वेस्ट के संस्थापक हैं पद्मनाभन गोपालन, और इनको लंदन में राष्ट्रमंडल सचिवालय में एक समारोह में 3000 पाउंड मूल्य के एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार का विजेता चुना गया है। इस प्रकार जो आपका ऑप्शन है वो सी सही है, पद्मनाभन गोपालन। तो ये रहे आज के सवाल। उम्मीद है कि हमारे द्वारा की गई कोशिश आपके लिए उपयोगी होगी। अगर आप हमारी इस पहल से लाभान्वित हो रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके हमें जरूर बताएं। Thank you guys, have a nice day.